Hi Everyone, पछले वीडियो में हमने देखा कि Source Map क्या होता है, कैसे हम Babel का यूज करके Source Maps को जनरेट कर सकते हैं automatically और Source Map कितने अधा important होते हैं, यह सब हमने देखा, अगर Source Map ना हो ठो हम debug नहीं कर सकते हैं हमारा code minified रहेगा, हमें समझ ही नहीं आएगा, कि हमने code लिखा है, क्या run हो रहा है, कहां पर error आ रही है, यह सब कुछ नहीं समझाएगा तो last video में हमने Babel use किया था, और हमने server start करने के लिए हमने live server का extension use किया था लेकिन यह सब कुछ, मतलब एकदम permanent solution नहीं है, यह हर एक चीज काम, मतलब पूरा का पूरा काम नहीं करता है और अगर हमारे पास, जैसे हमने क्या use किया था, वहां पर हमने import करके, मतलब हमने import और export use ही नहीं किया था हमने script tag का use करके react को और react dom को अपने project में include किया था, लेकिन जब हम actual projects बनाते हैं, तो हम import और export का syntax use करते हैं, तो यह सब कुछ काम बेबल नहीं कर सकता है बेबल का काम क्या होता है, बस JavaScript को convert करके दूसरे form में करना, JSX को convert करके actual JavaScript में करना, क्योंकि JSX actual JavaScript नहीं होता है और नहीं JavaScript को convert करके पुरानी JavaScript में करना, ताकि सारे पुरानी browsers में supported रहे तो हम क्या यूज करते हैं जब हम actual project बनाते हैं तो हम एक bundler यूज करते हैं अब bundler market में कई तरह के होते हैं, कई सारे bundlers है इसमें से सबसे अदा popular जो है वो parcel है, एक parcel है, दूसरा web pack है और तीसरा wheat है इनमें से जो सबसे अदा fast है, वो है wheat लेकिन इसमें जो सबसे आदा easy to understand है, easy to start है, easy to setup है, वो है parcel, easy to learn है, मतलब parcel बहुत ही आदा easy to learn है, easy to understand है, और जो webpack है, वो slow भी है, और easy to है ही नहीं, मतलब वो बहुत ही difficult है, setup करना starting में, इसलिए हम webpack नहीं use करेंगे, हम use करेंगे parcel, क्योंकि हमें starting में समझना है, हमें हर एक समझना है कि कैसे काम होता है, bundler कैसे काम करते हैं, तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि parcel क्या होता है, और parcel को हम कैसे use करते हैं, तो चलो अपने spin पर आ जाता है, मैं आपे एक chrome का window खोल लेता हूँ, और यहाँ पे मैं search करता हूँ, parcel, ठीक है, parcel js, अगर हम search करेंगे, तो parcel क की website पर पहुंच जाएंगे, और यह काफी खुबसूरत website है, इनके website पर लिखा है, the zero configuration build tool for JavaScript, और यह change होता रहता है, जावा स्क्रेप, CSS, web, HTML, CSS, change होता रहेगा, और type script भी आ रहा है, तो basically यह क्या है, यह एक build tool है, ठीक है, build tool यानि की bundler है, तो bundler क्या करता है, अलग-अलग files को include करके एक file बना देता है, और फिर हम उसको अपने browser के अंदर run करते हैं, तो जैसे कि हम लोग npm install करेंगे react, तो चलो हम करते हैं, npm install react करते हैं, और npm install react करने से पहले हमें, हमने यहापे एक empty folder को vs code के अंदर open कर लिया है, मैं यहापे npm init पहले करता हूँ, npm init करने से क् और dash by का flag लगा देता हूँ, इससे हमारा एक package.json file create हो जाएगा, और एक npm का project एक start हो जाएगा यहापे, ठीक है, अभी मैं यहापे index.html file create कर लेता हूँ, और यहीं पे मैं script.js file create कर देता हूँ, इतना मैंने create कर दिया है, और मैं इन दोनों को connect कर देता हूँ, और यहाप एक इन फ में parcel कर देता हूँ, और फिर कोई ही heading हम कर सकते हैं, ठीक है, इतना हो गया, और मैं script.js को मैं connect कर देता ह 혼, script.js को मैं यहाँ से connect कर देता हूँ, ठीक है, इतना हो गया, अभी मैं क्या करता हूँ, अभी था हमने react को include किया था, तो हमने script tag ग कारके cdn link का unconduce करे include किय था लेकिन जब हम बड़े प्रोजेक्ट में अक्चुल प्रोजेक्ट में काम करते हैं तो हम सीडियल लिंक का यूज करके नहीं काम करते हैं वह एफेक्टिव तरीका नहीं होता है तो उसकेस में क्या करते हैं हम इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का यूज करते हैं और हम क्या कर तो यहां पर dependencies के अंदर आ जाएगा इसको करके मैं एंटर करता हूं यह दोनों लाइब्रेरी इंस्टॉल हो गई है यहां पर dependencies के अंदर react और react-dom आ चुका है अब अगर मैं यहां पर live server अपना वाला live server on करता हूं जो की extension करता हूं और चलाता हूं चलो मैं देखता हूं यहां पर कुछ लिग देता हूं तاकि देखने के लिए हमारे में seront करते ता हूं अदर हो hello world इतना मैंने लिख दिया और script.js connected ही है हमारा तो मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ मैं console log यहाँ भी मैं hello world लिख देता हूँ यह कर दिया तो हमारे console में print होके आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ से server start कर दिया और हमारे इस html से यह javascript linked है तो यह run कर रहा है और अगर हम यहाँ पर network में देखें तो यहाँ पर अगर all में चले जाए तो यहाँ पर यह देखो मतलब script.js जो है इसको request जा रही है कौन request भेज रहा है यहाँ पर initiator लिखा है index यानि कि हमारा index.html फाइल है हम यहाँ पर url पर enter करेंगे जो भी हमारे website का url है पहले तो index.html आता है फिर html हमारा javascript को request करता है javascript आ जाती है फिर execute होती है रन होती है चल जाता है एक दम मस्त है चल रहा है ठीक है तो इतना हो गया अभी अगर कोई भी file होती है जिससे हमने पढ़ा है import export javascript के अंदर मैं यहाँ पे मालो एक file मैं data नाम से फाइल बना देता हूं data.js यहां से हम कुछ भी export कर सकते हैं जैसे मुझे अगर कुछ भी export करना है तो export मैं कर सकता हूं const data या सीधा मैं object export कर कर सकता हूं और मैं यहाँ पे मैं name is equal to अनुराग मैं अपना नाम दे देता हूं तो इस तरह से मैं export कर सकता हूं तो यहाँ यहाँ पे हमें export कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें export default करना होगा ठीक है यह सब कुछ हमने यह 6 वाली वीडियो में पढ़ा है अगर export default नहीं करना है तो हमें इसको एक variable में save करना होगा और उसके नाम को export करना होगा कैसे देखो अभी जब तक export default नहीं दिखा था यह error दे रहा था अगर हमें export करना है तो हमें इसको एक variable में save करना है const user ठीक है is equal to इतना कर देंगे तो error चली जाएगी तो चलो ऐसे ही रहने देते हैं तो अगर आपको export और import नहीं पता है यह 6 के अंदर तो आपको वाली वीडियो देखनी है आपको उसका लिंक आपको description में कहीं नहीं मिल जाएगा नहीं तो आप search कर रहे ना YouTube पे यही चीज की import export in JavaScript और फिर फिर मेरा नाम लिख देना अनुराग सिंग प्रोकोडर यह पूरे चैनल का नाम लिख देना तो आपको वीडियो मिल जाएगी आराम से नहीं तो जावा स्क्रिप्ट में ही आप जाके देखना नहीं तो मैंने एक पूरी प्लेलिस्ट कर दिए यह 6 के topics के उपर उसमें आपको जो सब अर्ली ब्रेकट हमें यूज करना होगा यूजर फ्रॉम अरे यार यह तो फॉर्म हो गया फ्रॉम लिखना है यह पर और फिर हम जो एक्जिस्टिंग फाइल है उसका नाम दे सकते हैं डेटा.js यह कर देंगे तो इतना कर दिया अभी यह बोल रहा है यह पता है कि हम अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर लिया और चल रहा है तो ठीक है यह हमने पता चल गया कि हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं एक फाइल से दूसरे फाइल में अभी हमने जब रियाक्ट को इंस्टॉल किया है तो रियाक्ट तो कहीं इधर आया है रियाक्ट तो इस पूरे मतलब यहां पर आया है अब यहां से हम कैसे इंपोर्ट करेंगे अगर हम एंपीम के उपर जाते हैं यहां पर जाते हैं यहां पर हम सर्च करते हैं रियाक्ट यह है रियाक्ट और यहां पर अगर हम देखें तो यहां पर देखो चीजें ऐसे यहां पर तो use state बता रहा है इसको अभी हमने देखा नहीं है लेकिन यहां पर सीधा ऐसे ही as it is import कर रहे हैं import something from react तो जब हम node modules में कुछ इंस्टॉल कर लेते हैं तर हम कैसे import करते हैं कुछ इस तरह से हम लिखते हैं import और फिर लिखते हैं react from react हम इतना कर देते हैं और फिर अगर हम console log करके देखें react ठीक है तो चलो देखते हैं क्या आएगा यहां पर तो error आ रही है यह बोल रहा है कि fail to resolve module specifier react ठीक है जो भी relative references हैं इनको या तो slash से start कर रहे हैं तो dot slash से या तो dot dot slash से किसी भी इस तरह से मतलब हम बिना dot slash के import ही नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर npm पर जाओगे तो कहीं भी तुम्हें dot slash मिलेगा नहीं सीधा उस library का नाम है जो हमने install किया सीधा उसी का नाम हमें लिखके import कर लेना होता है तो यह क्या है यह क्या मज रहा है तो actual में यह जो node modules है यह हमारा browser इसको नह कर दिया है अगर हम यहां पर खोलेंगे slash node modules यहां पर हम अगर लिख देते हैं node underscore modules ठीक है तो यह सारी files हमें मिल जाएंगे यहां पर यहां कि हम सारी files को सर्व कर रहे हैं लेकिन हमारा browser इसको समझता नहीं है node modules उसके बस की बात नहीं है node modules वो जानता नहीं है कि node modules है क्या actual म तो यहां पर यहां पर देखनी की जरूद नहीं है actual में मुझे लग रहा था कि यहां पर हो सकता आ जाए लेकिन यहां पर देखनी की जरूद नहीं है actual हम सर्व कर रहे हैं पूरा का पूरा node modules और हमारा browser उसको समझ नहीं पा रहा है ठीक है हम यहां पर error आ रही थी अच्छ नोड मोडूल्स ब्राउजर के लिए नोड मोडूल्स सर्वर के लिए अगर हम नोड का कोई कोड लिखेंगे अगर आपने NPM वाली वीडियो देखी होगी तो हमने वहाँ पे अगर हम यहाँ पर यह Lane ne आ यख यह पैस için सर्वर पर भी काम सकती है और क्लाइंट पर काम कर सकती है क्लाइंट यकि ब्राउजर फेवी लेकिन men yelling जहाँ वह सर्वर काम नहीं करता है ठीक है अघर हम यहां पर execute करें रिकmbol, हमकर सकते हैं और script.js, यह करेंगे तो error आएगी, basically बहुत ही error आएगी और यह चलेगा नहीं, क्योंकि यह जो हमारी react library है, वो browser के लिए है, वो server के लिए नहीं है, वो client-side library है, तो यहाँ पर हमारा browser node module समझता नहीं है, और यह react है client-side library, यानि कि हमें इसको चलवाना है हमें अपने browser में, तो यह सारा काम कैसे होगा, ठीक है, यह हम react का code वहाँ से कैसे access कर पाएंगे, तो उसी के लिए हम use करते हैं parcel, ठीक है, तो parcel की website पर आते हैं एक बार, कहां भी parcel की website, यह है, और यहाँ पर यह yarn की command है, लेकिन npm की command भी ऐसी होती है, npm install और parcel ऐसा कर देंगे, हम get started पर जाते हैं, यहाँ पर हम इस वाले option पर क्लिक करेंगे, building a web app with parcel, तो यहाँ पर हमें command मिल जाएगी, npm का यूज करके, कैसे install करना है, npm install, dash dash, save dev, यह बोर रहा है, हम चाहें तो capital D भी यूज कर सकते हैं, last में, तो भी वो as a dev dependency install होगा, ठीक है, तो हम इसको as a dev dependency install कर रहे हैं, और यह dependency के category में नहीं, नीचे या उपर कहीं, dev dependency category में आ जाएगा, parcel हमारे system में install होजाएगा, फिर उससे क्या होगा, वो parcel समझता है, ठीक है, parcel समझ पाएगा कि, अच्छा, इसने node module से import किया है, यानि कि, मतलब इस file से यहाँ से जाके, मुझे यह कोई code import करना है, तो अभी देखते है हमने parcel क्या करता है, एक बार install हो जाए, फिर हम देखते हैं, इसको कैसे use करते हैं, और यह actual में क्या करता है, तो हमने parcel install किया, और जिसे हमने parcel install किया, आप देखो, यह node modules कितना ज्यादा बड़ा हो गया, इतना ज्यादा बड़ा, अभी तक जब तक हमने react or react dom किया था, तो ब parcel behind the scenes, बेबल को भी use करता है, यहाँ पर हम देखें, तो इसकी dependency है, वो इसकी खुद की dependency है, बेबल कोर, यानि कि parcel automatic यह क्या बोलते है, उसको बेबल को automatic यह already setup करके रखा है इसने, और यह JSX को automatic convert कर देगा, ठीक है, simple JavaScript में, तो हमने parcel को install कर लिया है, ठीक है, अभी हम parcel को कैस use करेंगे, हमें करना है, npx, npx का मतलब होता है, execute करो using npm, ठीक है, execute using npm, तो हमें क्या करना है, npx parcel, parcel यह लिखना है, और फिर यहाँ पर हमें अपने app की entry point देनी है, entry point यानि की, जो हमारी app का, जो main file है, यानि की, यहाँ पर हमारे index.html है, तो हम यहाँ पर करते हैं, index.ht और index लिखके tap दबा दोगे, तो यह पूरा automatic complete हो जाएगा, इतना करके हम enter करते हैं, तो देखो यह क्या करेगा, यह अपना खुद का server start करेगा, ठीक है, तो इसने अपना खुद का server start कर दिया, localhost 1234 पे, और इसको अगर हम अपने browser के अंदर open करें, तो यहाँ पर अगर dev tools म जाएं, तो यह देखो, कोई अरण नहीं, एकदम सखी काम कर रहा है, तो यह कैसे हो गया, क्या जादू कर दिया इसने, तो चलो देखते हैं, जादू तभी तक जादू लगता है, जब तक में पता नहीं होता है कि actual में हुआ क्या है, एक बार में समझ आता है, तो जादू क्या करता है, यह हमने इंपोर्ट किया है, नोड मॉडूल से, कुछ रियाक का कोड, तो उसने क्या किया है, जैसे हमने इसको रन किया, अगर आपने नोटिस किया होगा, तो यहाँ पर डिस्ट नाम से एक फोल्डर कीट किया है, ठीक है, और इस डिस्ट फोल्डर के अंदर एक index.html file है और इस index.html file के अंदर script.js है, मतलब script connected है, वो दूसरी script connected है, ये index और 8, मतलब कुछ code type में लिखा है और ये वाली script connected है यानि कि इसने जो server start किया है, उसने हमारी file को नहीं serve किया, हमारी file को उसने serve ही नहीं किया है, हमारी file script.js connected है, type module लिखा है लेकिन जो इसने file generate की, उसने एक, ये क्या बोलते हैं, उसने एक html file generate की एक index.js file generate की, और एक map file भी generate कर दी है, इसने दो map file भी generate कर दी है, इसमें बहुत सारा code लिखा है, और ये सारा generate करके इसने server एक start किया और उस server में ये इसको open करें, ठीक है, और जो हमारा, जो हमारी file है, उसमें अगर हम page source देखते हैं, तो page source में ये जो है script.js, ये ही connected है, है ना, script.js है, तो हम अपना वाला server stop कर देते हैं, और बंद कर देते हैं, हमारा काम खतम हो गया, या तो हम पढ़ा रहने देते हैं, इधर हो सकता है, अगर ज़रुत पढ़ जाए तो हम use कर लेंगे, ठीक है, तो हमारा जो हमारा है, वहाँ पे script.js connected है, लेकिन जो parcel का server है, उसमें देखो क्या connected है, इसमें मैंने क्या किया है, या फिर राइट लिक करके view page source करेंगे, तो यह चीज आ जाता है, वही चीज, सेम चीज यहाँ पे मैंने क्या था, control u, control u करने से page source आ जाता है, तो इसने क्या server किया है, इसने server किया है, एक, मतलब, html file, जहाँ पे index.something, कोई id है, .js को server किया है, यानि कि अगर हम इसको open करे तो यह दूसरी वाली javascript file है, यह हमारी javascript file नहीं है, नहीं हमारी javascript file में तो 3-line लिखी है, यह दूसरी वाली javascript file और इसमें तो बहुत सारा code है इतना code हमने लिखा भी नहीं इसको एक बार यहां पर आके देखते हैं यहां पर तो बहुत सारा code है यह देखो इतना अधा code हमने तो तीन लाइन का लिखा था और इसने एकदम नहीं HTML फाइल नहीं JavaScript फाइल और जावास्कृट को मैं हटा देता हूं और फिर मैं इसमें आके देखता हूं मैं यहां पर अगर आके देखूं तो मैं एक बार इसको फिर से rerun करता हूं तो दोबारा से भी rerun करने से इसने पूरा code हटाया नहीं है यहां पर अभी भी react कोड है तो मैं एक बार इसको फिर से लिख दिया है, अभी मैंने react तो अपने इस code में use नहीं किया है, तो इसको कैसे पता है कि react का इतना code लिखना है, शायद हमने जो react इंस्टॉल किया है उसके कारण हो, ठीक है, तो मैं ये पूरा code अटा देता हूं, और एक बार react को uninstall करके देखते हैं, ठीक है, मैं यहां से react को uninstall करता हूँ, और मैं लिखता हूँ npm un, यह uninstall का shortcut होता है, react, हमने install किया था न, उसी में, हमने यह install किया था न, react and react dom, इसी में i को change करके un कर देता है, तो यह हमने un कर दिया है, अभी मैं parcel का use करके, मैं इसको delete कर देता हूँ, एकदम से, और cache भी delete कर देता हूं हो सकता है कैशे के कारण हो डिख हम घर6 को जनरेट खरता हूं और हम टो अ यहाँ यहाँ पर देखेंगे तो इसने रियाट का और है रियाट का सर्च करेंगे react तो react यहां पर मतलब वैसा कुछ नहीं है react refresh वैसा करके कुछ है बाकी और कहीं भी react यहां पर use नहीं हुआ है तो basically यह इतना file इसने खुद के लिए generate किया है ठीक है और यहीं पर हमारा कहीं code होगा जो कि हमने लिखा था console.log.hello हमारा code बस इतना है बाकी सारा इसका code है तो इसने इतना सारा code क्यों लिख दिया भाई हमने तो अपना ही थोड़ा सा code लिखा था तो basically यह बहुत सारे काम करता है अगर हम parcel की website पे चले जाए तो यहां पर देखो सबसे पहला काम तो एक dev server स्टार्ट करता है दूसरा काम यह hot reloading करता है अभी hot reloading क्या होता है hot reloading basically हम लोग changes कर रहे है automatic हो हमारे browser पे update हो रहा है दिख रहा है लेकिन हमने ऐसा live server का यूज़ करके किया है अलड़ी तो वो उस case में क्या होता है हमारा page पूरा का पूरा रिलोड होता है लेकिन hot reloading में क्या होता है hot reloading का full form होता है मतलब hot reloading का कोई full form नहीं होता है एक short form होता है HMR और फिर उसका full form होता है hot module replacement अगर हम यहां पर search करें HMR ठीक है HMR अगर किवल बस इतना ही search कर लेंगे HMR full form तो यह मैंने सर्च करके देखा था यह आ रहा है है ध्राबाद Metro Rail ठीक है तो यह नहीं search करना है हमें हमें कर देना है इन जावा स्क्रिप्ट तो यह क्या हैगा hot module replacement यह काम करता है और parcel यह काम करता क्योंकि दोनों सेम काम करते हैं दोनों बडलर्स हैं ठीक है तो यह क्या होता है basically hot module replacement यह बहुत ही must technique होती है इससे हमारा जो browser होता है वह automatic मतलब बिना reload हुए changes reflect हो जाते हैं हमारे browser के अंदर ठीक है इसको मैं करके दिखाता हूं एक बार आपको अगर हम कोई भी javascript में अगर changes करेंगे तो वह automatic javascript या CSS में changes करेंगे तो automatic बिना page reload हुए दिख जाता है अगर मैं यहां पर अभी अगर मैं खोलूं और मैं console के अंदर यहां पर मैंने hello world लिखा है दो exclamation mark है यहां पर अगर मैं हटाता हूं तो अभी देखना आप यह मारा page reload हो रहा है यह reload होके दिख रहा है अगर मैं फिर से control z कर रहा हूं तो changes reflect हो की website पर ही मिल जाएगा तो मैंने already copy कर रखा यहां पर अगर मैं windows भी करूं और यहां पर paste करूं इतना सा code लिख देंगे तो इससे क्या होगा हम कोई भी change करेंगे हम कितना भी exclamation mark लाएंगे आप इस चीज़ को ध्यान से देखना यह चीज़ लोड नहीं हो रहा है और यह हमारा output यहां पर automatic reflect हो रहा है तो इसी चीज़ को बोलते हैं hot module replacement hmr ठीक है तो यह काम करता है इस सब के लिए इसको और भी code की जरूत पड़ती है तो इसी लिए हमने एक data नाम से file create करी थी इसको मैं delete कर देता हूं इसको हम यूज नहीं कर रहे है तो उन सब कामों के लिए बहुत सारे काम के लिए यहां पर इतना अपना खुद का code लिखता है और फिर बाकी बाद में थोड़ा सा हमारा code add कर देता है और इसके अलावा hot module reload के अलावा क्या करता है डाइगनोस्टिक्स करता है मतलब जो भी एर आती है उनको बहुत ही अच्छे से सो करता है जैसे कि अगर हम यहां पर कोई भी एक ऐसा मतलब कोई वेरेबल हम console log कर लें जैसे कि मैं user variable console log कर लेता हूं तो यहां पर यहां पर हमारे page में यह error दे रहा है कि user is not defined लेकिन अगर कई बार यह मतलब बहुत ही अच्छे से error देता है हमारे पूरे page पर आ जाती है जब हम import export करते हैं जब react को import करते हैं और कुछ नहीं मिलता है तो काफी अच्छे से error आती है ठीक है native performance यह सब तो अलग चीज है और भी अगर हम नीचे आ जाएं तो क्या कर रहा है ट्री शेकिंग कर रहा है ठीक है तो बाकी यह सब तो मुझे लगता है कि यह सब कुछ वह अपना software के हिसाप से कर रहा होगा ठीक है नोड का code होगा यह हमारे JavaScript के code के अंदर नहीं होगा तो ट्री शेकिंग क्या होती है आप पढ़ सकते हैं यहां पर बहुत सारी चीज हैं ट्री शेकिंग बेसिकली ऐसा code जो की यूज नहीं हो रहा है उसको इलिमिनेट कर देता है इसको हम यूज नहीं कर रहा है तो इसको हमारे प्रोडक्शन बिल्ड में नहीं डालेगा हमार क्या करता है और इसकी website मुझे बहुत सुंदर लगती है आप चाहें तो इसको क्लोन करने का टार्गेट रख सकते हैं काफी मतलब अच्छा चैलेंज रहेगा काफी चैलेंजिंग विबसाइट है इसको आप चाहें तो क्लोन कर सकते हैं काफी अच्छी सुंदर और इसलिए इतना सारा कोड इसने ऑटपुट किया है और उसी में हमारा थोड़ा सा कोड ठीक है और फिर नीचे इसने ऑटोमेटिकली सोर्स मैप को कनेक्ट कर दिया हमने पिछली वीडियो में देखा हम बेबल का यूज़ करके कैसे हमें बताना पड़ता है बेबल को कि सौर् से उपने मन से कर दिया स Margaret ठीकका जनडेट भी कर दिया और हम रेडियो को इंस्टॉल कर लें इस्टॉल कर दिया हम estas economies ने तो सवेड़ी घने के उन्सका कर दिया कि मतलब बिना रियाक्त के को चेंज करके आई कर देते हैं यह करके एंटर प्रेस करेंगे तो यह हमारे सिस्टम में रियाक्ट और रियाक्ट डॉम दोनों इस्टॉल हो जाएगा अब इसके बाद हम यह कर सकते हैं हम अपना पार्सल स्टार्ट कर सकते हैं npm npx parcel index.html यह कर देंगे और फिर एक बार बेंड हो जाने दो इसको इसने बेंड कर दिया है और सर्वर भी स्टार्ट कर दिया है अब हम यहां पे jss लिख सकते हैं हम यहां पर लिखेंगे h1 is equal to इस तरह से हम create कर लेंगे एक h1 यहां पर हम लिख देंगे hello world यह कर देता है और यह देखो इसने बेड कर दिया है अब बेड करके इसने क्या किया यहां पर डिस्ट फोल्डर यह मतलब इसने सर्वर स्टार् मैप वाली फाइल है और मैप वाली फाइल में हमारा वह पूरा पूरा कोड रहता है जो हमने अपने इसमें लिखा है यानि कि अगर हम इस चीज़ को सर्च करें hello world तो हमें यहां पर मैप वाली फाइल में भी मिल जाएगा यह देखो पूरा h1 hello world as it is मिल गया इसी का यूज करके debugging होती ही पूरा है सब कुछ हमने अल्रडी देख लिया है और इसने फिर इस html फाइल को इस javascript फाइल के साथ सर्व कर दिया अब यहां पर react का भी कोड होगा और यहां पर देखें तो react का कोड मतलब सब कुछ मिला के 5000 लाइन का कोड हो गया है ठीक है तो इसने इतना इतना ही line code लिखा है और इसने convert कर दिया होगा इसको convert करके चलो देखते हैं क्या किया है इसने बेबल करता है पर यहां किया है यह से कैसा किया है यहन पर होना चाहिए react. create element लेकिन jsX runtime टाइम ऐसा करके कुछ है और पास तो ऐसे ही कर रहा है फिर दोबारा जो भी मतलब प्रॉप्स थे जिसमें हम चिल्डरन पास कर रहे हैं तो इसी तरह मतलब इसने कनवर्ट किया है वही चीज में बस यहां पर रियाग डॉट क्रियेट अलिमेंट नाम नहीं लिखा है बाकी ह इसने कर दिया है लेकिन यहां पर नाम उसका अलग है और इसने खुद से ही नाम चेंज कर दिया जैसा करके कुछ इसने कर दिया है और फिर इसने इसको सर्व कर दिया है तो इसने मतलब क्या किया इसने नोड मॉडूल से इंपोर्ट किया हमने यहां पर रिया को हमने बस सीधा h1 लिख दिया हमने बस केवल h1 लिखा है इसने नोड मॉड्यूल से react को इंपोर्ट करवा है इसको समझ आ गया कि यहां पर j6 लिख रहे हैं इसका मतलब कि यहां पर react को इंपोर्ट करनी की जरुवत है ठीक है पहले क्या होता था पहले react का पुराना वर्जन थ रही है वह automatically import कर लेता है मतलब जो भी build tools है उनको freedom दे घई कि तो automatically import कर लो अगर j6 कहीं भी use हो रहा है तो नहीं तो हमें क्या करना पड़ता हमें import करना पड़ता ठीक है तो हमने यह react to import हम via dat कि का करेंगे हम यहां बोघ्व रीक्राइब करने कि किया दे के हमारी है और सेट अपरन कosta करते हैं ap क्या करेंगे हम यहाँपे हमने रियाक नहीं इंपॉर्ट किया इसका मतलब यह नहीं मैं हो भी क्या बोलते हैं 練 equations इंपोर्ट करना पड़ेगा करना पड़ेगा चलो अभी हम रूट को क्येट करते हैं कांस्त हमने एकْ relatink के वीडियो में देखा था जो हमने react element पढ़ा था तो हमने देखा था कि root कैसे create करता है root is equal to हमें क्या करना होगा react-dom dot create root यह करना है और फिर यहां पर हमें document.getElementById या query selector कुछ भी कर सकता है हम getElementById भी कर सकता है और यहां पर हम id root देता है है यानि हमने root create कर लिया रूट के अंदर हमें render करना है root.render यह जो हमने create किया है और फिर इसका इतना करके हम एक बार अपने server को start करते हैं और देखते हैं चलता है कि नहीं npx parcel और यह करते हैं तो इतना कर दी हमने और इसको अगर हम reload करेंगे तो बोल रहा है कि यह react dom is not defined और हाँ अब देखो यह जो error आ रही है एकदम मस्त अच्छे से हमें पूरे dev tools में ही नहीं हमें एकदम यहां पर भी दिख रही है हमें अपने पेज के ऊपर भी दिख रही ही है कि क्या एक्शुल में एर्ल है तो यह मैं इह पर क्लिक कर रहा हूँ यह मुझे उधर लिके जा रहा है मैं पहले एकस्प्लॉर making में नहीं किया था, यहां पर सस्प्लॉर यहां ले के जा रहा हु यहां पर क्लिक करने पर नहीं लो जा रहे है, कहां से तुमारी array, मतलब sub supposed लोए यहां पर ठीक पूर कोड दिखाने का पूरा कोड है, और जो पूरा है, यांI इंडेक्स.html में नदल्ब इंडेक्स.js में जो एक्स्टा कोट था ना हमने देखा तर इस्टार्टिंग में 500 लाइन था था मारा के वह एक लाइन का था बाकी सारा 500 लाइन का उसका खुद का कोट था तो यह सब कुछ मतलब लगाना नहीं अगर लगा देंगे तो required आजएगी और react slash Dom से इंपोर्ट करना है ठीक है react्स परिय टाम तो इससे इंपोर्ट करते हैं और यह चल गया है और और यह create route जहां से hem use कर रहे हैं यह हम React Dom से use कर रहे हैं जबकि हम्यBoy React Dom से use नहीं करना है रिएक paradox क्लाइंट से यूज करना आनि कि हम चाहें तो हम इसको सीधह import कर सकते हैं ठीक है हम यहाँ पर client मतलब create route कर सकते हैं मने मतलब मैंने react dom से create root को import कर लिया है तो अभी भी वही error आ रही है और यह बोल रहा है कि तो मैं slash client से import करना है तो यह error या warning जो भी है यह चली जाएगी तो इस तरह से हम import कर सकते हैं अब हमने code यहां पर लिखा है लेकिन actual code जो भी import का code यहां पर नहीं जाएगा इसने क्या किया यह सब कुछ import करके सब कुछ पूरा item setup करके एक file बनाके इसने share कर दिया है यहां पर हमने दूसरे file से import किया है लेकिन इसने केवल एक file बनाके सर्व कर दिया है simple app और हम चाहें तो इसको हम पूरी डिस्ट जो फाइल है रिवेल इन file explorer करता हूं और इस फाइल को मैं कहीं और मैं desktop पे सिधा copy कर देता हूं यह लो मेरी desktop फाइल पे मनलब desktop मैंने पूरी file copy कर दी और इसको मैं open कर सकता हूं open in vs code और मैं इसको एकदम कॉर्चाइब कर सकता हूं मैंने यहाँ पे live server के साथ इसको open कर लिया कि अब लाइस और के साथ में open किया है और यहाँ पर एक दम सही चल रहा है ठीक है और यहाँ पर जो source map था उसके card हम एक दम अच्छे se debug भी कर पाएंगे और शाहिपर यहां पर disabled हो, ठीक है, देखते हैं, यहां पर source map connected है की नहीं, लास्ट में, इसलिए मुझे वो चीज दिख रही है, यहां पर source map भी यहां पर लगा है, और यहां पर देख लेते हैं, source map disabled है की enabled है, यह enabled javascript source map, इसको मैंने disable कर दिया होगा कहीं बीच में, ठीक है, वीडियो के और इस पूरे, इस में, इस पूरे folder में कहीं भी script.js का naam निशान नहीं है, यहां से हो रहा है, यहां से हो रहा है, map पे, यहां पर कहीं, script.js लिखा होगा, यह देखो, script.js यहां पर लिखा है, हमें मतलब file का नाम बताया गया, कि किस file से यह पूरा code है, तो सब कुछ source map के होता है map के अंदर और उसी का इश्क करके दिबग कर पाते हैं तो एकदम सिंपल सा एप है और चल रहा है मस्त और ठीक है इसको मैं हटा देता हूँ डीलीट कर देता हूं यहां से desktop से तो है स्पार्सल क्या कर रहा है node स्क्राइब से को टार भाषा रहा है नोड मॉडूल से को टाकर यहां पर इंडेक्स के अंदर डाल रहा है और फिर इसी को एक सर्वर पर सब्सक्राइब और जो इसका सर्वर है एक चीज में अगर आपको दिखाऊ हो यहां पर आप किसी भी यॉरल पर जाए किसी भी कोई भी रंडम यॉरल यह खुलेगा वही पेज यह जो भी सर्वेस ने स्टार्ट किया है हर एक यॉरल पर हर एक फाइल पर मतलब हर एक पाथ पर वही केवल एक की फाइल को सर्व करता है जो कि index.html यहां पर ठीक है अगर हम यहां पर कुछ भी चेंज कर दें तो यह आटमेटिक देखो यहां पर पार्सल्स हो जाएगा एक बार मैं रिलोड करूंगा तो यह पार्सल्स हो गया तो यानि कि यह है जो एक्चुल फाइल सर्व हो रही है लेकिन यह आटमेटिक रिपलेश भी कर देगा अगर मैं इसको सेव करूं यहां पर आखे जाहसे पार्सल्स को मतलब रिपलेश नहीं किया है जब हम दुबारा से साध्व बिल्ड करेंगे तो यह रिपलेश कर देगा ठीक है तो सही है तो इस तरह से कुछ पार्सल काम कर रहा है चीजों को हम import करके यूज कर पा रहे हैं जो कि अमरे ब्राउजर को खुद पता भी नहीं होता है क्या होता है अगर में आपर सोर्स में आया है और हम रिफरेश करें तो हमें यह देखो इंडेक्स मिल रहा है ठीक है और इंडेक्स.js यह सब कुछ मिल रहा है और यह हमारी पूरी की पूरी फाइल है यह जो हमारी इंडेक्स.js फाइल है और यह पूरी html file है ठीक है यह file मिल रही है और एक बार मैं देखता हूँ console में ठीक है एक बार reload करता हूँ तो यहां पर भी यहां पर मैंने नीबल किया था भी source map disable कैसे हो गया enable JavaScript source map तो जैसे मैं source map enable कर देता हूँ यह actual में बताने लगा कि skip.js से line number यहां से तुम्हारा यह प्रिंट होके आ रहा है और यहां पर आप देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें यहां पर node modules भी आया होगा ठीक है यहां मतलब लोगं को देखके लगता है कि node modules तो ब्राउजर में भी आ रहा है और देख भी रहा है सारा वैसे का वैसे structure यहां पर अगर हम ब्राउजर के अंदर देखें node modules को चलो चलो के देखते हैं थोड़ सा तो यह देखो मतलब काफी हद तक वैसे structure एड़ पार्सल यहां पर आड़ पार्सल कहीं ना कहीं होगा ठीक है हाला कि हर एक चीज़ नहीं है हला कि लेकिन फिर भी बहुत सारी चीज़ आई है यहां पर चलो यहां पर पार्सल है ठी यहां पर प्रॉसेस और बहुत सारी डिपेंदेंसी से बहुत सारी चीज़ आप सोच रहे हों कि नोड मॉडू से ब्राउजर में कैसे आगया तो यह अक्चुल में कुछ भी नहीं है यह चलावा है चलावा है कि हिंदी में वर्ड मतलब चलावा होता है इंग्लिश में इस मैं देखता हूं इंग्लिश मीनिंग इंग्लिश ट्रांशलेशन कुछ नहीं मिल रहा है अरे यार मझे पता था चलावा यह नहीं कि मतलब समाझ लो कि हमें ट्रिक किया जा रहा है बेवकूब बना जा रहा है कि नोड मोडूल का फोल्डर यहां पर आ रहा है लेकिन अक्चुल में यह कुछ भी नहीं है यह सारी इंफॉर्मेशन जो है हमारे सोर्स मैप के अंदर ही रखी है अगर हम सोर्स मैप की फाइल को बसके बडिस्कनेट कर दें या फिर यहीं पर सेटिंग्स में आके हम बस यह कर देते हैं इनेबल जावस्क्रिप्ट सोर्स मैप को अगर इसको आफ कर देते हैं तो यह सब कुछ गया है कि वही उतनी फाइल है जो कि वहां पर एक्चुल प्रेजंट है एक अच्छीमल फाइल और एक टेस्ट फाइल भी यहां पर होगी test file यह sales कर रहा है एक्चुल में serve कर रहा हूं हो सकता है इस folder में नहीं है लेकिन यह test file को serv कर रहा है कहीं न कहीं से तो बस उतनी फाइल से हैं जो की हमारे actual मदलब server पर है ठीक है तो वही file और इसी के अंदर हमारा यह source map मैप है नहीं पर node module सारे structure लिखा होगा यहां पर अगर मैं इसको format करूं इसको format कर सकते हैं shift alt f यह दबाके इस format कर दिया है मैंने यहां पर मैं search करूं node modules node underscore modules तो यह देखो सारा मतलब sources का पूरा structure बना है तो हमारा browser क्या करता है इसको समझता है इसको समझके एक browser like एक वह बना देता है illusion illusion काफी अच्छा वर्ड है ठीक है चलावा के लिए illusion भी अच्छा वर्ड नहीं है लेकिन illusion क्रेट कर देता है कि मतलब एक folder है ऐसा जो कि मतलब इतने सारे अदर folder से नोड मॉडियूल से उसके अंदर folder साइं सबकुछ बसके वली यह source map के करण हमें दिख जाता है कहां गया इनेवल source map है हां जैसे हमने किया मैं सारा कुछ दिखने लगा और यह सबकुछ दिखने लगा और उस सबकी जो details है सबकुछ है sources में mentioned है ठीक है सोर्सेस और सोर्सेस कॉंटेंट यह सब कुछ इसी के अंदर में ब्राउजर का जो डेव टूल्स होता है वो समझता है और हमें एकदम से करना है सबसकते हैं रहा है कि अब है यह नहीं कर रहा है जो भी कोड आ रहा है यहम पढ़ सकते हैं समझने लाइक है लेकिन हम कमांड में अगर npm run build करें ठीक है और index.html यह कर दें यह करके enter करेंगे तो देखो error आएगा चलो यह error आगया यह बोल रहा है कि जो हमारे यह बोल रहा है कि जो हमारा package.json इसमें line number 5 पर हमने कुछ लिखा है इसको हटा दो यहां पर बोल रहा है कि जो इस package.json में जो आप की entry है आप की entry point है वो index.js है जबकि हम यहां पर दे रहा है index.html ठीक है तो यहां से हटा देंगे तो फिर यह काम करेंगा और जैसे हम build करेंगे इस folder के अंदर और भी चीज़ें आ जाएंगी ठीक है अलग से मतलब यह यह एक नया html बना है और यह एक minified html है तो एक बार मैं इसको delete कर देता हूं मैं delete करके एक बार फिर से build करता हूं npx parcel build यह करता हूं तो यह क्या करेगा एकदम production build यह एकदम से ready कर देगा इसमें html भी minified रहेगा अगर css है तो भी minified रहेगा यह source map तो already minified था ही और हमारा जो javascript है यह भी minified हो गया है ठीक है लेकिन run करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी हम इसको अगर new folder में reveal in file explorer करें इसको हम copy करके desktop पे paste कर दें और फिर हमें deploy करने के लिए बस इतने ही system की जरूथ है मतलब हम इतना ही deploy कर सकते हैं अगर चाहें तो इतना हम यहां पर netlify पर चाहें तो drag and drop करके upload कर सकते हैं और चाहें तो कहीं भी upload कर सकते हैं और यह हमारा चल रहा है एकदम मस्त ठीक है और source map भी connected है यहां पर आके देखेंगे तो node modules भी सब कुछ दिख रहा है जबकि हमारे यहां पर कहीं भी node modules नहीं है कुछ भी नहीं है तो यह एकदम सभी से चल रहा है ठीक है और sources में जाके code देखेंगे तो अभी यह actual code है minified है यह actual code हमारा minified है यहां पर कहीं न कहीं hello world लिखा होगा इसको copy करके search करता हूँ यह यहां पर एकदम end में hello world लिखा है लेकिन यह जो source map है यही है जिसके card हम देख पा रहे हैं कि skip.js एक file रही होगी जहां से इसको generate किया गया था ठीक है और वहां पर कुछ ऐसा लिखा था तो यह डब टूल से समझ ले रहा है अगर हम इस चीज को हटा देते हैं जो source map को link करता है तो देखो सारा कुछ गया कुछ यह अभी हम minified file में जाके कैसे देखेंगे यह इस तरह स तो यह एकदम से यह बटन क्या करता है प्रिटी मतलब थोड़ सा format कर देता जितना यह कर पाता है ठीक है तो इसको अगर हम दबा देंगे तो एकदम से मतलब non formatted version में आ जाएगा और फिर हम अभी देखेंगे तो यह पता ही नीच लेगा कहां से console लोग आ रहा है यह ठीक ह मिनिफाइड होती है production में तो बहुत ही दिक्कत होती है इसलिए हम source map को disconnect नहीं करेंगे इसको रहने देता है और फिर एकदम से मस्त हमारा पूरा node modules का structure दिखने लेगा और एकदम से चल रहा है तो मतलब जावस्क्रिप्ट जो पार्सल है वह मिनिफाइड कर देता है चीजों को अगर हम चाहें तो console lock को भी रिमूफ करवा सकते हैं हम बता सकते हैं एक मतलब आप गूगल पर सर्च कर लिजिए कि how to remove console locks from production बेड तो आपको मिल जाएगा बिसिक प्रिंट से console lock हो जाएगा ठीक है कि production में console lock डालना बहुत अच्छी बात नहीं होती है console में print होके आता है तो बहुत लोग प्रिफर करते हैं कि production में जाने से पहले मारा console रिमूफ हो जाए तो यह होता है पार्सल पार्सल बहुत ज़्यादा powerful है जब तक हम यह क्या बोलते ह लिखेंगे तब तक हम पार्सल ही यूज करेंगे और मतलब पार्सल के अलावा भी एक होता है जिसका उसकर करके हम react रण कर सकते हैं वह होता है create react जो की अभी तक official था react के website लेकिन अभी वह unofficial बन चुका है अभी तो next js को उन्होंने official बना दिया लेकिन अभी जब तक हम react के यूज करेंगे दो में प्रोजेक्स बनाने होंगे तब हम create react एप यूज करेंगे या फिर जव हम basic चीजह सीख लेंगे फिर हम उसके बाद हम create App यूज करेंगे सीखने के लिए पार्सल बहुत ही अच्छा बहुत ही मस्त टूल है और create react भी जो create react आप है वह भी यही चीज क करता है और अदर आश inac stimmt करना पड़ता है तो फार्सल के सीखें के चीज़ों को में अम्मित करता हूं में करता हूँ आपको पार्सल सेटेप करना आ गया हो क्यान और यूजुमार का क्या होता है छया हूला होता उसके साथ सारे काम करता है यूब सब्सक्राइब करता है और भी कर सकता है त्रीशेकिंग करता है याद करने कुछ भी जरूत नहीं यहां पर आएंगे दस्टों कार्ड है दस्टों कार्ड को पढ़ लिजिए आपको करता है compression करता है code splitting करता है ठीक है content hashing यह क्या होता है आप चाहें तो पढ़ सकते हैं बहुत ज्यादा in detail जानने की ज़रूत नहीं है बस setup करके अप run करने की अगर हमें मतलब अगर अप setup करके run app, run app को run कर पा रहे हैं तो उतना ही बहुत है और हमें यह सब कुछ समझ में आ गया कि कैसे काम करता है basically उतना more than enough है और next वीडियो से हम react के actual features देखेंगे जैसे कि react के components क्या होते हैं कैसे component को create करते हैं कैसे render करते हैं फिर उसके लिए तो मैं उम्मिद करता हूँ आप आने वाले वीडियो के लिए काफी excited होंगे अगर इस वीडियो से related आपका कोई भी doubt है कोई भी question है तो आप comment में पूछ लेना और आप चाहें तो आप टेलीग्राम रूप जोइन करके वहां पर भी question पूछ सकते हैं तो मिलते हैं ने